प्रश्नावली चार दशमलव दो का ये तीसरा वीडियो और अंतिम वीडियो है। अभी तक हमने पार्ट वन और पार्ट टू का वीडियो देखा है, जिसमें हमने प्रश्न संख्या एक से लेकर चौदह तक को हल किया है। अब इस तीसरे वीडियो में हम पंद्रहवें सवाल और उसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। पंद्रहवा हमारा प्रश्न है, पैंसठ मीटर लंबी रस्सी को एक पूर्णांक दो बटे तीन मीटर के बराबर बराबर टुकड़ों में बांटा गया है। टुकड़ों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। अगर एक जो रस्सी है इसकी लंबाई है पंद्रह पैंसठ मीटर और ये एक पूर्णांक दो बटे तीन मीटर का बराबर बराबर टुकड़ा में बांटा गया है, तो टुकड़े कितने होंगे ये बताना है। तो ये जो लंबाई है रस्सी की, इसमें अगर हम आ, ये जो टुकड़े की लंबाई है उससे भाग दे दें तो हमें टुकड़ों की संख्या मिल जाएगी। तो आइए इसे हल करते हैं। टुकड़ों की कुल संख्या बराबर ये हो जाएगी पैंसठ और भाग एक पूर्णांक दो बटा तीन। आइए इसे हल करते हैं। पैंसठ, ये मिश्र भिन्न है, इसे पहले हम विषम भिन्न में बदल लेते हैं। तीन एका तीन और दो पाँच बटे तीन। अब इसे हम क्या करेंगे, इस भाग को गुना में बदल देते हैं, तो ये इधर का भी उलट जाएगा, ये तीन बटे पाँच, तो पाँच से ये देंगे तो कितने बजाएगा तेरह, तो और तेरह तिहाई उनचालीस, यानी कुल टुकड़ों की कुल संख्या हो जाएगी कितनी, उनचालीस। प्रश्न संख्या सोलह, समझिए और सारणी को पूरा कीजिए। ये है जोड़, आ, तो इसमें किस तरह से करना है, ये इधर ये है और इधर ये है, ये लंबवत है एक और इधर क्षैतिज है, तो हमें जोड़ना है। तो ये इसका अर्थ ये हुआ दो बटा तीन जोड़ घटाओ एक बटा तीन, तो ये आ गया एक बटा तीन, ये दिया हुआ है। तो ये किस तरह से हुआ मैं इसी ही बता रहा हूँ, पहला वाला है। तो ये पहला हमारा है दो बटा तीन जोड़ माइनस एक बटा तीन।
तो ये बराबर हो गया दो बटा तीन और ये आ, ये हम क्या करते हैं, ये माइनस एक बटा तीन है, तो दोनों का हर तो समान है, तो ये क्या हो जाएगा तीन दो और ये प्लस माइनस वन। तो जब ब्रैकेट हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस, तो ये हो गया दो घटाओ एक, तो ये क्या आ गया एक बटा तीन, यही एक बटा तीन यहाँ दिया हुआ है। इसी तरह से हम इसको माइनस तीन बटे पाँच घट जोड़ एक बटा चार करेंगे। आइए इसे भी करके दिखा देते हैं। माइनस तीन बटे पाँच जोड़ और एक बटा चार। तो यहाँ पर तो देख रहे हैं कि हर समान नहीं है, तो पहले हमें हर समान करना होगा। तो हर समान करने के लिए यहाँ हम इस हर को गुना कर रहे हैं चार से, तो अंश से को भी चार से करेंगे और फिर यहाँ इस हर जो चार है इसे हम पाँच से गुना करेंगे, तो अंश को भी पाँच से कर रहे हैं।
माइनस बारह बटे बीस जोड़ पाँच बटे बीस।
तो ये आ गया हमारा लौसा तो बीस है ही, माइनस बारह जोड़ पाँच अर्थात माइनस सात बटे बीस। तो इस वाले जगह पे हमारा आ जाएगा माइनस सात बटे बीस, माइनस सात बटे बीस। ठीक इसी तरह से बाकी अन्य प्रश्नों को भी हमको हल करना है, इसे आप स्वयं हल करेंगे। प्रश्न संख्या सत्रह, निम्नलिखित प्रश्नों के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प को चुनकर लिखिए। निम्नलिखित में कौन सी परिमेय संख्या तीन बटे पाँच के समतुल्य है? तो समतुल्य जांचने के लिए हम देखेंगे कि इनमें चारों, इन चारों में से किसका हर इस पाँच का गुणज है या मल्टीपल है। तो ये देख रहे हैं ये चार है, ये पाँच का गुणज नहीं है, ये भी चार है, ये सात है, ये भी नहीं होगा, ये दस है। पाँच दूना करते हैं, पाँच को दो बार गुना करते हैं तो दस आता है। तो इस तरह से पाँच को दो बार करें तो दस और तीन को भी दो बार करते हैं तो छः। तो ये यही हमारा समतुल्य हो गया, आंसर यही हो गया, ये हो गया। अब दूसरा है किसका व्युत्क्रम परिभाषित नहीं है, तो हम जानते हैं ये कौन सा आंसर होगा हमारा, शून्य।
अब है निम्नलिखित में कौन सी धनात्मक परिमेय संख्या है? आ, ये पहला वाला हम देख रहे हैं ऋणात्मक है, ये भी ऋणात्मक है, ये आ, हर में माइनस का साइन है, लेकिन जब मानक रूप में लिखेंगे तो ये ऊपर में आ जाएगा अंश में। आ, ये वाला चौथा देख रहे हैं तो ये माइनस पाँच है। अब तीसरा को ध्यान से देख रहे हैं, यहाँ अंश में भी माइनस है और हर में भी माइनस है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा हमारा दो बटा तीन, यानी यही धनात्मक परिमेय संख्या है। निम्नलिखित में कौन सी परिमेय संख्या ऋणात्मक है? तो यहाँ देख रहे हैं ये माइनस तीन बटे माइनस पाँच, तो ये जो ब्रैकेट के अंदर है तो ये तो तीन बटा पाँच हो गया, लेकिन यहाँ बाहर तो माइनस है ना, तो ये ऋणात्मक है। ये दोनों में देख रहे हैं तो ये धनात्मक है, ये भी धनात्मक है, ये भी धनात्मक है, तो हमारा पहला वाला हो गया। अब है परिमेय संख्या के मानक रूप में हर सदैव होता है, हर सदैव हमारा धनात्मक होता है। एफ, किसी परिमेय संख्या के मानक रूप में बदलने के लिए अंश और हर को उनके खाली स्थान से विभाजित किया जाता है। तो किन से विभाजित किया जाता है? मौसों से। ऐसी परिमेय संख्या जो स्वयं का व्युत्क्रम है, ये हमारा माइनस एक, माइनस दो बटे सात का योज्य प्रतिलोम है, ये कौन सा होगा? ये होगा माइनस दो बटे माइनस सात, क्योंकि इसका मान कितना है, ये दो बटा सात। चार बटे पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम है पाँच बटे चार। किसी परिमेय संख्या और उसके गुणात्मक प्रतिलोम का गुणनफल होता है एक। मान लीजिए कोई परिमेय संख्या हमारा दो बटा तीन है और इसको गुना करते हैं गुणात्मक प्रतिलोम से, यानी तीन बटे दो से, तो ये क्या, क्या होगा, ये तीन और तीन ये कट जाएगा, ये दो और दो कट जाएगा, तो हमारा बच जाएगा एक। प्रश्न संख्या अट्ठारह, सही कथन के आगे सही का निशान लगाइए। पहला है सभी परिमेय संख्या भिन्न है। क्या सभी परिमेय संख्या भिन्न होती है? आ, एक उदाहरण से ऐसे समझते हैं। माइनस दो बटा तीन, ये तो परिमेय संख्या है, तो क्या यह भिन्न है? नहीं, यह भिन्न नहीं है, तो ये होगा नहीं। दो परिमेय संख्या का अंतर सदैव एक परिमेय संख्या होता है, हाँ ये तो होता है, हमने पढ़ा है। दो परिमेय संख्याओं का योगफल सदा एक परिमेय संख्या होता है, ये भी होता है। किसी धनात्मक संख्या के अंश और हर सदैव धनात्मक होते हैं। किसी धनात्मक संख्या के अंश और हर सदैव धनात्मक होते हैं।
तो धनात्मक का तो अंश और हर सदैव धनात्मक होगा ही। अगर इसमें से कोई एक भी ऋणात्मक होगा तो वो धनात्मक नहीं हो सकता है। तो ये सही है। शून्य एक धनात्मक संख्या है। क्या शून्य धनात्मक है? नहीं, शून्य एक विशेष संख्या है, तो ये गलत हुआ।